SSC GD constable 2018 की final result लिस्ट घोषित हो चुकी है और जो भी कैंडिडेट्स इसमें सिलेक्ट हुए हैं उन सभी को हमारी ओर से बहुत बहुत बधाई, कांग्रेचुलेसन्स। गाइस आपको बता दें कि अभी वेटिंग लिस्ट लगेगी, ये आज मैं आपको बताऊं कि कब तक आएगी वेटिंग लिस्ट और वेटिंग लिस्ट लगेगी तो कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा और किस पोस्ट पर कितना गया है कट ऑफ, और यदि आप इसमें सिलेक्ट हो चुके हैं तो अब आगे आपको क्या करना होगा, इसके आगे कौन-कौन सी प्रोसेस होगी, यानी कि जो भी अपडेट्स है फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा। जो भी आपके मन में डाउट्स है सारा डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। गाइस आप प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। सबसे पहले आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट्स इसमें सिलेक्ट हुए हैं उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ। उन्हें फ्रेंड्स वर्दी पाने का सपना तो पूरा हो चुका है और वह अब देश की सेवा में तत्पर रहेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स अब बात करने वाले हैं कि कब तक आएगी वेटिंग लिस्ट और किस पोस्ट पर कितना गया है कट ऑफ और कहाँ का कट ऑफ कितना रहेगा, ठीक है, यानी कि एक एक करके आपको बताएंगे। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि कब तक आएगी आपकी वेटिंग लिस्ट। तो गाइस सबसे पहले आपको बता दें कि वेटिंग लिस्ट के बारे में फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि जो कैंडिडेट्स इसमें सिलेक्ट हो चुके हैं, यानी कि जो कैंडिडेट्स का नेम आ चुका है final merit list में, उन सभी को पहले तो ट्रेनिंग पर बुलाया जाएगा। यानी कि यदि आप इसमें सिलेक्ट हो चुके हैं तो उन सभी को पहले ट्रेनिंग पर बुलाया जाएगा, उन सभी की ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी जाएगी और उसके बाद ट्रेनिंग में जो कैंडिडेट्स नहीं पहुंचते हैं, जैसे कि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ पर कुल मिलाकर के चार कैंडिडेट्स थे हमारे यहाँ, ठीक है, चार कैंडिडेट्स इसमें थे, उसमें से केवल और केवल एक कैंडिडेट से जाएंगे, केवल और केवल एक कैंडिडेट से जाएंगे और उसमें से जो तीन कैंडिडेट्स हैं उनमें तीनों का यूपीपी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में सिलेक्शन हो चुका है। तो फ्रेंड्स मैं आपको यूपी में ही बता रहा हूँ कि यूपी में ही केवल तीन कैंडिडेट्स हमारे यहाँ के हैं, तो और भी स्टेट्स के और कई सारे कैंडिडेट्स होंगे। हमारे यहाँ के तीन हैं तो आपके यहाँ के भी कई होंगे। यानी कि फ्रेंड्स आपको बता दें कि इसमें लगभग अगर इस साठ हज़ार बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, साठ हज़ार बच्चों की फ्रेंड्स नेम आए हैं, तो उसमें से बहुत जाएंगे तो गाइस लगभग पचास पचपन जाएंगे। पचास पचपन कैंडिडेट्स अगर चले जाएंगे वहाँ पर, तो जो बचेंगे कैंडिडेट्स यानी कि जो वहाँ पर ट्रेनिंग में नहीं पहुँचेंगे, उनकी जो पद रिक्त रह जाएंगे, उनका फ्रेंड्स वेटिंग लिस्ट बाद में जारी किया जाएगा। और उस वेटिंग लिस्ट में यदि आपके केवल दो नंबर या तीन नंबर से आप रह गए हैं तो गाइस आप चिंता ना करें, हंड्रेड परसेंट उस वेटिंग लिस्ट में आपका नाम आएगा, आप निराश मत हो। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स की एज तो निकल चुकी है, आप सभी को मैं पता है फ्रेंड्स की एज तो निकल चुकी है, आप किसी भी भर्ती में आप भाग नहीं ले सकते हैं। लेकिन अब आपको बता दें कि आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वेटिंग लिस्ट लगेगी ये तो मैं आज आपको हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ, लेकिन कब लगेगी तो फ्रेंड्स इसके बारे में कोई भी नहीं बता सकता है कि कब लगेगी। बस केवल उम्मीद है कि जब उन सभी का रिजल्ट मतलब फ्रेंड्स जब उनका, उन सभी का ट्रेनिंग पर बुलाया जाएगा, उन सभी की ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी जाएगी, उसके बाद वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी। आपको बता दें, लेकिन ये फ्रेंड्स दो तीन दिन बाद ज़रूर अपडेट्स आएगा कि कब तक आएगी। अभी तो अपडेट्स नहीं आया है, क्योंकि अभी फ्रेंड्स कल रात मतलब फ्रेंड्स अभी जल्द ही रिजल्ट जारी हुआ है, और जब रिजल्ट जारी हुआ फ्रेंड्स तो वेटिंग लिस्ट दो तीन दिन बाद उसके बारे में अपडेट्स दी जाती है। तो दो तीन दिन बाद उसके बारे में अपडेट्स दी जाएगी, तो आपको तुरंत उसकी सूचना मिलेगी। वेटिंग लिस्ट के बारे में तुरंत सूचना मिल जाएगी। आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे तुरंत प्रेस कर लेना ताकि आपको सूचना मिल सके, ठीक है। और बता दें कि जो दो तीन नंबर से रह गए हैं उनको निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उनका सिलेक्शन तो होगा ही होगा। अब फ्रेंड्स मैं बात करूं कि जैसे कि आप इसमें सिलेक्ट हो चुके हैं, सिलेक्ट हुए हैं तो कांग्रेचुलेशंस, और जैसे आप सिलेक्ट हो चुके हैं तो अब आगे आपको क्या करना होगा, तो देखिए सिलेक्ट हो चुके हैं तो आपको ट्रेनिंग पर तो जल्द बुलाया ही जाएगा। आपको बता दें कि यदि आपके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे कंप्लीट है तो अच्छी बात है, बिल्कुल सही है। अगर डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है, जैसे कि फ्रेंड्स आपके टेंथ की और मार्कशीट होनी चाहिए, साथ में गाइस आपके साथ में यदि आप गाइस ओबीसी, एससी या फिर एसटी, यानी कि यदि आप जनरल हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप ओबीसी, एससी या एसटी कैटेगरी से हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी स्टेट लेवल का नहीं। ध्यान दीजिएगा, स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट वहाँ पर नहीं लिया जाएगा, आपका सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। यदि आपके पास सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप अभी अप्लाई कर सकते हैं, आप अभी उसका आवेदन कर दीजिएगा फ्रेंड्स, कास्ट सर्टिफिकेट जो सेंट्रल लेवल का है उसके लिए, ठीक है। और आपको बता दें कि इसके साथ साथ फ्रेंड्स जो भी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, नोटरी बनती है तहसील से, उन सभी मतलब कि जो भी फ्रेंड्स छोटे मोटे बड़े सभी का जो आपके डॉक्यूमेंट्स लगते हैं सभी को आप फ्रेंड्स क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपकी कोई नहीं सुनेगा अगर डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम है तो। इसलिए गाइस मेरा विनम्र निवेदन है कि आप अपनी डॉक्यूमेंट्स को सही कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी का सिलेक्शन बहुत ही जल्द होगा। फ्रेंड्स सिलेक्ट तो नेम तो आ चुका है, लेकिन कि आपको ट्रेनिंग पर बहुत ही जल्द बुलाया जाएगा, ठीक है, क्योंकि वैसे ही भर्ती लेट हो चुकी है। अब फ्रेंड्स मैं बात करता हूँ कि कहाँ की कितनी किस पोस्ट की कट ऑफ गई है। तो गाइस सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये फ्रेंड्स ओबीसी और जनरल और एससी कैटेगरी का बता रहा हूं, और पोस्ट का सभी का बताऊंगा। उसके साथ मैं ये यूपी स्टेट्स का बता रहा हूं, केवल यूपी स्टेट्स का ये है। और पोस्ट नेम की बात करें तो अगर आप बीएसएफ से थे और यदि आपकी जनरल कैटेगरी है तो बयासी कट ऑफ गई है, ओबीसी ओबीसी कैटेगरी है तो बयासी कट ऑफ गई है, जनरल कैटेगरी है तो तिरासी और एससी कैटेगरी है तो पचहत्तर कट ऑफ गई है B S B S F post वालों की, ठीक है। C I S F post, C I S F post में ओबीसी कैटेगरी की छियासी कट ऑफ गई है और जनरल वालों की सतासी और एससी वालों को उन्यासी। सी आर पी एफ तो सी आर पी एफ की ओबीसी वालों की एटी टू और जनरल वालों की चौरासी और एससी वालों की छिहत्तर। और एसएसबी वालों की तो एसएसबी में बात करें तो ओबीसी वालों की बयासी और जनरल यानी यूआर वालों की तो चौरासी और एससी वालों की तो सतहत्तर, ठीक है। और आईटीबीपी की बात करें तो देखिए आईटीबीपी पे फ्रेंड्स ओबीसी वालों की बयासी और जनरल वालों की तिरासी और एससी की छिहत्तर। असम राइफल की बात करें तो असम राइफल में देखिए ओबीसी वालों की बयासी और जनरल वालों की तिरासी और एससी वालों की पचहत्तर। एसएसएफ में ओबीसी वालों की नब्बे और जनरल वालों की नब्बे और एससी वालों की चौरासी। एनआईए में ओबीसी वालों की अट्ठानवे और जनरल वालों की अट्ठानवे, यानी कि लगभग लगभग इसमें अट्ठानवे point three zero nine three seven है, जबकि इसमें अट्ठानवे point six two seven nine seven है। तो गाइस मैंने इसमें आपको यूपी का स्टेट्स का कट ऑफ्स बताया है। यदि आपको और भी स्टेट्स की कट ऑफ्स के बारे में जानना है कि किसकी कितनी और किस पोस्ट की कट ऑफ गई है, तो गाइस आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा अपने स्टेट्स का नाम। फ्रेंड्स मैं इस पर नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, यदि आपके कमेंट्स ज़्यादा रहेंगे स्टेट्स के माध्यम से तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो ज़रूर लाई जाएगी। और आपको एक बार फिर से बता दें कि इसके बारे में SSC GD constable भर्ती 2018 के वेटिंग लिस्ट के बारे में अगर कोई भी न्यू अपडेट्स आती है तो सबसे पहले सूचना आपको मिलेगी। आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे तुरंत प्रेस कर लेना ताकि आपको तुरंत सूचना मिल सके। और जो सिलेक्ट कैंडिडेट्स हैं उन सभी के बारे में, ट्रेनिंग के डेट्स के बारे में कोई अपडेट्स आती है तो सबसे पहले सूचना आपको मिलेगी। आप भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे तुरंत प्रेस कर लेना ताकि आपको सूचना मिल सके, ठीक है। और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट जरूर करिएगा कि आपका नेम आया या फिर नहीं, यानी आप सिलेक्ट हुए हैं या फिर नहीं। उम्मीद है कि आप भी सिलेक्ट हो चुके होंगे। अगर आप सिलेक्ट नहीं हुए तो गाइस आप निराश ना हो, निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि गाइस वेटिंग लिस्ट लगेगी हंड्रेड परसेंट है, लेकिन कब तक लगेगी इसके बारे में भी नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। तो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत आभार आपका। जय हिंद, वंदे मातरम।